मुझफरपुर में खेला गया ललीत विजय फुटबॉल कप टूर्डामेंट खुदी रामबोस स्टेडियम में मुझफरपुर के एतिहासी के मैदान में मैच की सुरुवात हो रहे हैं मुझ त्यारी और सीवान के बीज मैच खेला जाएगा थोरी देर में मैच की सुरुवा सब्सक्राइब करें मैच जो उनाइडेड कलव सीवान और स्पोर्ट कलव ने पिहारी के भीच खेला जाएगा थोरी खड़े रहेंगे जो नहीं टीम के खिलारियों से स्परिश है पर आप तो हुआ अब आप तभी आग रहे हैं मैच के आप ड्रोन फूटेज आप देख रहे हैं रोमांचक और संगरस्पूर्ण नों मुगाबला हुआ दोनों टीमों ने कोई गोल कर सकी निर्दारित समय के खेल में लाइब मैच आपको हमारे चैनल पर देखने को मिला और ड्रोन से लिगए कुछ वीडियो फूटेज आपको हाइलाइट्स के रूप में दिखाई जा रही हैं दोनों हाप में कोई गोल नहीं कर सकी सिवान या मुतिहरी की टीम ने और अच्छे खेल का प्रतरसन भी किया दोनों टीम में लगबग एक समान खेल रही थी किसी का पलड़ा भारी नहीं था पर गोल नहीं होने के कारण निजधारित समय के बाद अतरिक्त समय 15 मिनिट दिये गए सारे 7 मिनिट के दो आप में पहले हाप में भी कोई गोल नहीं हो सका दूसरे आपके 118 मिनिट में रोहित ने सिवान की दरब से सांधार गोल कर अपनी टीम को बड़त दिलाई और ललित विजय फुटबोल कप पर अपना कबजा जमान क्या हूं ब एक दी बड़ से सांधार जमान कर दो कर दो झाली झाल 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 झाल